की जंग वो नहीं जीत पाएगा इसी वज़े से अमेरिका पश्टिम एशिया से अपना बुरिया बिस्तर समेट रहा है यह रपोर्ट देखें इरान के वार गेम का पूरा प्यान सामने आ गया है युद्ध के सब्तर दिन बाद बता चल गया है कि खुद इरान ने इस्रेल और अमेरिका के खलाव अपनी रणनीटी से परदा उठाया है इरान ने बता दिया है कि उसका अकलावार क्या होगा, कहा होगा और कब होगा इरान ये तो पहले ही कह चुका है कि पश्यमेशया में बहुत बड़ा धमाका होने वाला है ऐसा धमाका जो कया मतला देगा, जो सब कुछ मिट्टी में मिला देगा जिसे ना इस्रेल जो काईगा, ना अमेरिका पर अब इरान ने जो कहा है, उसने अमेरिका और इस्रेल की सांस हलक मिला दी है इरान की सेना की ब्रांच, IRGC, यानि Islamic Revolutionary Guard, कोर के प्रमुक ने पूरी दुनिया के सामने सीना ठोक कर साफ साफ कहा है कि घाजा की लड़ाई तो बहुत छोटी है इरान का मकसर इस्रेल को बहुत बड़ी जंग में घसीटने का है इतनी बड़ी और पेचीदा जंग, जिससे इस्रेल और उसका दोस्त अमेरिका जितना बाहर निकलने की कोशिश करें उतना ही डलदल की तरह फंसते चले जाए इरान के इस वार गेम में तो घाजा बस एक शुरवाती पॉइंट है इरान की साजिशों का जाल गाजा से शुरू होकर इसरेल के बड़ोसी देशों लेबनान, सीरिया, इराक और इसरेल के दक्षन में मीलो दूर बसे यमन तक फैला हुआ है इरान गाजा में तो हमास के पीछे खड़ा ही है वो लेबनान में चरमपंथी संगटन हैसबॉला से भी इसरेल पर हमला करवा रहा है और इसरेल के दूसरे बड़ोसी देश, सीरिया में तो खुद इरान मौचूद है उसने वहां से इसरेल को गेर रखा है सीरिया और इसरेल के बीच भी आए दिन हवाई हमलों के खबरे आ रही है और कुछ वक्त पहले इस लड़ाई में ताजा एंट्री होई है यमन के हूथी विद्रोहियों की अमेरिका ने अपने अर्क्राफ्ट करियर, लड़ाको विमार और मिसाइल डिफेंस सिस्टम पश्चन एशिया में तानात किये तो इरान ने यमन में अपने समर्थन वाले हूथी विद्रोहियों को इसरेल के पीछे छोड़ दिया हूथी विद्रोहियों फिलिस्तीनियों का साथ देने के नाम पर इसरेल पर मिसाइल पर मिसाइल छोड़े जा रहे हैं हूथी विद्रोहियों ने तो यमन के बगल में मौझूद लाल सागर को भी जंग का अखाड़ा बना दिया है वो वहाँ से गुजरने वाले हर जहाज पर हमले कर रहे हैं खूती वी द्रोहियों ने कसम खाई है कि जब तक इसरैल घाजा में शांत नहीं होगा तब तक लाल सागर से उसका एक जहाज नहीं निकलेगा खूथी लड़ाके लाल सागर में इतने हमले कर रहे हैं कि खौफ के मारे जहाज कम्पनियों ने वो रूट पकड़ने से ही तौबा कर ली है इस वज़े से एशिया से युरप और युरप से एशिया जाने वाले पानी के जहाजों को पूरे के पूरे अफ्रीकी महाद्वीब का लंबा चोड़ा चक्कर लगाना पड़ रहा है जिस सफर महंगा हो रहा है और पूरी दुनिया पर उसका असर पड़ने लगा है इसलिए अमेरिका और ब्रिटन जैसे उसके दोस्तों को लाल सागर की बहरेदारी करनी पड़ रही है हूथी वे द्रोहियों से लड़ने के लिए उन्हें अपने जंगी जहाज समंदर में उतारने पड़े हैं और एक दिन पहले तो हूथी वे द्रोहियों ने ड्रोन से ऐस इसे ताबर तोड़ हमले किये कि अमेरिका और ब्रिटन ने लाल सागर में पंदरह ड्रोन मार के रही है। पूछा कि क्या अफगानिस्तान पर कपचा अमेरिका को जीत दिला पाएगा? क्या अमेरिका इराक में टिक पाएगा? क्या अमेरिका सीरिया में जीत पाया? या उसने वहां सिर्फ पैसा पानी की तरह बहाया? क्या अमेरिका करोनो डॉलर खर्च करके लिए अपनान या यम में कुछ हासिल कर पाया या फिर उसे हार कर मैदान शोड़ना पड़ा इरान के मेजर जनरल ने अमेरिका पर जो सवाल उठाये वो एहम है अफगानिस्तान उसका सबसे ताजा उदारन है अमेरिका ने वहां 20 साल तक अपनी सबसे लंबी जंग लड़ी मगर दो दशकों में भी वो वहां से तालिबान का सफाया नहीं कर पाया तो क्या इरान अमेरिका के अफगानिस्तान वाली गलती को उसके और इस्रेल के खिलाफ अपना हत्यार बनाना चाहता है क्या खाजा को इस्रेल के लिए अफगानिस्तान बना देगा इरान चाह इरान इस्राइल का वही हश्र करने वाला है जो एराक, अफगानिस्तान और सीरिया में अमेरिका का हुआ ये सवाल इसलिए क्योंकि जिस दूसरे विश्योत के बाद अमेरिका सुपर पावर पन करोब रहा उसके बाद वो मुश्किल से ही कोई एहम जंग जीता है अमेरिका के साथ मुश्किल ये है कि वो एक साथ दुनिया के अलग-अलग कोनों में कई मोर्चों पर लड़ रहा है और जैपूर से बड़े कबर आपको बता दे जेजेयाम यानि की जल जीवन मिशन में ब्रस्टाचार का महा बड़ा खुलासा हुआ है एन जेजेयाम की रिपोर्ट में बड़े ब्रस्टाचार का खुलासा हुआ है केजर की थर्ड पार्टी इंस्पेक्शन्स के निर्देशों की धज्जियां उड़ी है बड़ी खबर आपको बता रहें पीच में जैपुर से बड़ी खबर जेजेम महा भरश्चाचार का बड़ा खुलासा किया गया है साफ हो गया कि घटिया सामागरी का सामान इस्तमाल किया गया था घटिया सामागरी के पाइप जंक लगे हुए पाइप का इस्तमाल किया गया था लगाता जो जेजेम के कारियों में कई चौकाने वाले खुलासे प्लानिंग और डिजाइनिंग की सामने आई है DPR में भी ब्रस्टा चार घटिया क्वालिटी के लगाए गए प्लास्टिक पाइप बिना लाब टेस्ट के ही ये घटिया पाइप लगाए गए ठेकेदारों को रंगीन बिलो का नियम के खिलाब भुकतान किया गया है जहां स्रिपोर्टर में भारी आने मताओ का एक बड़ा कुबासा हुआ है एन जेजेम की तीमों ने पेश की है जेजेम की कामकास की रिपोट और उस खबर पर हमारे समादाता राकेश जुड़े है राकेश आकिरकार खिलासा हो ही गया जेजेम के कार्यों में कई ऐसे एहम खिलासे हुए है एक महा भ्रस्टाचार का पोल अब सामने आ गया है राकेश यहां तक कि जहां पर जो इस्टील के पाइप लगने थे उन पाइपों की जगे प्लास्टिक के पाइप लगाए गए और चौकाने वाली बात यह है कि इस प्लास्टिक के पाइपों की गुर्वत्ता भी जास नहीं की गई और रनिंग भी लोग का ही ठेकेदारों को भुक्त किये गए साथ ही जो एक हमेशा डिजाइन और जो अप्रूवल का जो एक कंसप्ट होता है ड्राइंग डिजाइन उसको बिना अप्रूवल के ही निर्मान कायरिस रू किये गए यानि जो नीव रखी गई जल जीवन मिशन के कारियों के लिए एंजे जीम की टीम ने राजस्थान के कई जिलों का दोरा किया उन तमाम जिलों में जब जाच की गई तो यह सामने आया है कि रष्टा चार में सिर्फ ठेकदारी सामिल नहीं थे बलकि जलदाए विभाग के उच्छ अदिकारी भी सामिल थे क्योंक के दिसा निर्देस जो है केंद्री जल्सक्ति मंतराले ने जारी किये थे और थर्ड पार्टी इंस्पेक्शन के बाद ही इन विलों का भुक्तान होना था लेकिन यहां राजस्थान में जो निर्मान कारी हुए हैं उनकी जाच के लिए फडूपारी के लिए मैंपावर ही नह यह था एंजे जेम की टीम ने अपनी रिपोर्ट में लिखा है कि एसे ठेकेदारों के को जो विभाग के अधिकारी और समझने अजिंसिया है उन्हों ने जो है कही न कहीं बचाया है और उनके साथ उनकी मिली भकत सनलिपता भी सामने आई है जो पाइप लगाए गए है डिय नहीं पाई गई तो लगाई गई निर्मान सागरी में तो बिलकुल ही नहीं पाई गई यानि इसका मतलब यह है कि इतना बड़ा बड़े सीमा पर ब्रस्चाचार और किया गया है और इसलिए जब बारिश या मौसम खराब होता है तो जीवन लोगों के अस्तिवेस्त हो ज नहीं पाई गई स।व जो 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 बुम झालया है जो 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 इसकी नहीं तो Tam